Hello everyone, good evening to all of you. उम्मीद करता हूं मेरी आवाज आप सभी तक पहुंच रही होगी। अगर मेरी आवाज पहुंच रही है तो एक बार आप लोग वाई लिख दीजिए या यस लिख दीजिए ताकि मैं सेशन को आगे बढ़ा सकूं। मेरी आवाज आप सभी तक पहुंच रही है? जल्दी से बताइए, आवाज मेरी आप तक पहुंच रही है क्लियरली तो यस लिख दीजिए या वाई लिख दीजिए ताकि मैं स्टार्ट कर सकूं सेशन को। शीतलेश गुप्ता जी जुड़ चुके हैं, अभिषेक बर्नवाल हैं। ओके ओके ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। 2021 के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS की मैराथन चलेगी आज और कल, दोनों दिन चलेगी। और कल जो मैराथन होगी वो सात बजे स्टार्ट हो जाएगी, आज की टाइमिंग आठ बजे है। तो कल मैं और आप यहाँ पे सात बजे मिलेंगे, पहले ही बता दिया है। और सेशन को शुरू करने से पहले एक चीज आप सभी लोग ध्यान रखो, अनअकैडमी पर स्कॉलरशिप टेस्ट आप दे सकते हो, इसी को आप मॉक टेस्ट भी बोल सकते हो, जो कि आप सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। हर संडे को दोपहर में बारह बजे ये टेस्ट होता है, जिसके लिए आपको एक रुपए भी पे करने की जरूरत नहीं है। इस टेस्ट को ओपन करने के लिए आपको कोड डालना है V A R U N seven seven seven, Varun triple seven code की मदद से ये जो टेस्ट है आपका ये खुल जाएगा। इस टेस्ट में रैंकिंग के आधार पर हर हफ्ते ये जो टेस्ट होता है इस पर आपको स्कॉलरशिप दी जाती है और उसके अलावा भी कई बार आपको शॉपिंग के लिए अमेजॉन वाउचर वगैरह दिए जाते हैं। तो ये सारी चीजें तो एक किनारे हो गई, लेकिन अगर मॉक टेस्ट मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट तो उसको जरूर देने की कोशिश करिए। इसमें हमारे जो टॉप एडुकेटर्स हैं, हम सभी मिलकर एक साथ यहां पर क्वेश्चन सेटअप करते हैं। ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को लेकर होते हैं और हमारा एक एजम्पशन होता है कि आगे आपको किस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको देना बिल्कुल भी मत भूलिए। ऐसे एस्पिरेंट्स जो कि इसके बारे में नहीं जानते हैं उनको भी बताइए और ये कोड दे दीजिएगा, बोल दीजिएगा इस कोड की मदद से आप यहाँ पे टेस्ट दे सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। अभी कुछ क्वेश्चन शुरुआत में केवल अंग्रेजी में है, आठ दस क्वेश्चन के बाद सारे क्वेश्चन आपको हिंदी में भी मिलने लगेंगे, ठीक है। तो पेशेंस बनाए रखो। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ये कौन सा आईआईटी है जिसके द्वारा अभी हाल ही में एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया गया है जिसका नाम है ई सोर्स। ये जो ई सोर्स नाम का प्लेटफॉर्म है ये भारत में इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट या फिर इलेक्ट्रॉनिक गार्बेज बोल सकते हो, इसको मैनेज करने के लिए यूज किया जाएगा। IIT BHU, IIT Madras, IIT Delhi या फिर रुड़की। तो ध्यान रखना है, आईआईटी मद्रास ने अभी हाल ही में ई सोर्स नाम का एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया है। इस प्लेटफॉर्म की मदद से भारत में जितना भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है या गार्बेज है, आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट किसको बोला जाता है? जब आपकी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस खराब हो जाती है, जैसे कि मोबाइल फोन हो गया, ठीक है, या फिर आप ट्रिमर ही यूज करते हो वो भी मान लीजिए खराब हो गया, कंप्यूटर खराब हो गया, ठीक है, इस तरह कैमरा आपका खराब हो गया, कोई भी आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जब वो खराब हो जाता है तो वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को भी तो हमें रिसाइकल करना होगा ना, तो उसके लिए एक डेफिनेट प्लेटफॉर्म बनाया गया है, किसके द्वारा? आईआईटी मद्रास के द्वारा। एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाएगा कि इस साल भारत में बेस्ट इंस्टीट्यूट किसको कंसीडर किया गया है, तो ध्यान रखिएगा आईआईटी बॉम्बे को बेस्ट इंस्टीट्यूट कंसीडर किया गया है। किसको? आईआईटी बॉम्बे को। अगर आपसे पूछता है रिसर्च के बेसिस पर दुनिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट किसको कंसीडर किया गया है, तो रिसर्च के बेसिस पर Indian Institute of Science IISc Bangalore को नंबर वन डिक्लेयर किया गया है पूरे वर्ल्ड में। तो यहां पर मैंने आपको तीन क्वेश्चन बताए हुए हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के लिए आईआईटी मद्रास ने ई सोर्स नाम का प्लेटफॉर्म बनाया। दूसरा क्वेश्चन मैंने आपको दिया कि भारत में आईआईटी बॉम्बे नंबर वन पे है। और तीसरा मैंने आपको बताया रिसर्च के क्षेत्र में केवल भारत में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में Indian Institute of Science Bangalore number one पे है। अगर आपसे पूछता है भारत में मैनेजमेंट के मामले में नंबर वन कौन सा है, तो ध्यान रखिएगा आईआईएम अहमदाबाद। अगर आपसे पूछे मेडिकल फील्ड में सबसे बेहतर इंस्टीट्यूट कौन सा है, तो आपका आंसर होगा एम्स दिल्ली। ठीक है, अगला question, India has won how many gold medals in the Asian Youth Championship 2021? साल 2021 की इस साल अगस्त के महीने में जो एशियन यूथ चैंपियनशिप हुई है, इसमें भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? पांच, दस, छह या फिर आठ? ध्यान रखिएगा भारत ने इस बार छह गोल्ड मेडल जीते हैं। कितने? छह गोल्ड मेडल। अब देखिए यहीं पर तीनों आपको समझा देता हूं। पहली चीज तो क्वेश्चन आपसे बनेगा कि एशियन यूथ चैंपियनशिप 2021 जो है ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड टूर्नामेंट था, तो ध्यान रखना है आपको ये बॉक्सिंग का टूर्नामेंट था। दूसरी चीज, भारत ने गोल्ड कितने जीते, तो भैया हमने झंडे गाड़ दिए हैं, हमने इस बार छह गोल्ड इसमें जीते। अगर आपसे पूछे भारत ने सिल्वर कितने जीते हैं, मतलब रजत पदक कितने जीते हैं, तो नौ हम लोगों ने सिल्वर जीते हैं। और अगर आपसे पूछे ब्रोंज कितने जीते हैं हम लोगों ने, तो पांच ब्रोंज जीते हैं। इतना डेटा आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा यह भी ध्यान रखना है कि एशियन यूथ चैंपियनशिप इस बार की कहां पर हुई, तो आंसर आपके सामने लिखा हुआ है, यह हुई दुबई में। कहां पर? दुबई में हुई। अगला क्वेश्चन है, this year Indian Navy has conducted its first ever naval exercise with which country? मतलब पहली बार ऐसा हुआ है कि इन चारों में से कौन सा देश है जिसके साथ हमने इससे पहले कभी भी नेवल एक्सरसाइज नहीं करी थी? मतलब हमारी जो नौसेना है इसने पहली बार इनमें से किस देश के साथ नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट करी है? जॉर्जिया, अर्जेंटीना, चिली या फिर अल्जीरिया? इसका आंसर आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर, जल्दी से बताओ। इस बार पहली बार इंडियन नेवी ने इनमें से किस देश के साथ एक्सरसाइज कंडक्ट करी है इस साल, बताओ जल्दी से। राहुल रंगा का कहना है जॉर्जिया, जॉर्डन का कहना है जॉर्जिया, उमर खान का कहना है अर्जेंटीना। वैसे जो लोग गलत आंसर करते हैं उनका नाम मैं लेता नहीं हूं, लेकिन आज मैंने नाम ले लिया है, खैर इसलिए कि अब सोच समझ के आंसर करना, तुक्का मत मारना। न्यू मूवीज का आंसर सबसे पहले सही है, हालांकि ये इनका रियल नेम नहीं है, इनकी आईडी का नाम न्यू मूवी है, तो इनके लिए तालियां हो जाए। Algeria is the right answer, ठीक है, अब तो नहीं भूलोगे। भारतीय नौसेना ने इस साल पहली बार अल्जीरिया के साथ नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट करी है। बात आ गई समझ, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या यहां पर नहीं होनी चाहिए। अल्जीरिया नाम ध्यान रखना। अल्जीरिया की कैपिटल है अल्जीयर्स, चिली की कैपिटल है सेंटियागो, अर्जेंटीना की कैपिटल है ब्रूनो आयर्स और जॉर्जिया की कैपिटल है तिब्लिसी। आप में से कौन कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकता है भारत की तरफ से कौन से आईएनएस ने हिस्सा लिया? बताओ जरा कमेंट बॉक्स में लिखकर, भारत की तरफ से कौन से आईएनएस ने हिस्सा लिया? यह भारत का कौन सा नेवल शिप है जिसने हिस्सा लिया है, बताइए जल्दी से। नो आइडिया, चलिए मैं ही बता देता हूं। अगर आपसे पूछता है भारत की तरफ से किसने हिस्सा लिया, तो इंडियन नेवल शिप तबार ने हिस्सा लिया। किसने? तबार ने। अगर आपसे पूछता है अल्जीरिया के कौन से नेवल शिप ने हिस्सा लिया है, तो अल्जीरियन नेवल शिप एएनएस इसको बोलते हैं और इसका नाम है एजागर। क्या बोलते हैं? एजागर इसका नाम है। तो अल्जीरिया की तरफ से एजागर ने हिस्सा लिया और भारत की तरफ से आईएनएस तबार ने हिस्सा लिया। ये जो आपको दिख रहा है ये आईएनएस तबार है। अगला क्वेश्चन है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसको आप यूएनएससी के नाम से भी जानते हो, इन्होंने अभी हाल ही में एक रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया था, ठीक है। और ये रेजोल्यूशन किसके लिए था? अफगानिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है, यूएनएससी ने अभी हाल ही में अफगानिस्तान के लिए एक रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया और ये जो रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया ये कौन से देश की प्रेसिडेंसी के अंतर्गत इसको अडॉप्ट किया गया? तो ध्यान रखना है, यूएनएससी ने भारत की प्रेसिडेंसी के अंतर्गत अफगानिस्तान में जो सिचुएशन चल रही है उसके लिए एक रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया। अब इसका मतलब क्या है समझो। देखो है क्या, ब्रिटेन, अमेरिका और फ्रांस, ये तीनों देश आगे आते हैं और यूनाइटेड नेशंस को बोलते हैं कि भैया अफगानिस्तान में जो सिचुएशन बन रही है इनको समझा बुझा कर रखा जाए, इनको इस बात से हमेशा चेतावनी देकर रखा जाए कि ये किसी भी देश पर आक्रमण ना करे। मतलब पहली चीज तो ये कि ये किसी भी कंट्री में अटैक ना करे, और दूसरी चीज इनको भैया ये भी समझा दिया जाए बिल्कुल क्लियर कट तरीके से कि ये किसी भी तरीके से आतंकवाद को बढ़ावा ना दें और अपने देश के अंदर टेररिस्टों को पनाह ना दें। तो इन दो चीजों के चलते, पहला मतलब क्या कि ये किसी के ऊपर आक्रमण ना करे और दूसरा ये कि ये टेररिस्टों को पनाह ना दे।
इन दोनों के लिए पुष्टि करी जाए यूनाइटेड नेशंस की तरफ से। ये तीनों देशों ने आगे निकलकर बोला यूएन को। अब इसमें क्या हुआ कि बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया भारत ने, क्योंकि भारत एक ऐसा मुल्क है या ऐसा देश है जो कि हमेशा से, जब से हम आजाद हुए हैं तब से भैया पिशाचपुरी के अगेंस्ट हमारा यही कार्यक्रम चलता ही रहता है। ये जो पाकिस्तान या पिशाचपुरी है, ये मानता तो है नहीं, ये हमेशा उधर से इनके अपने ही चला करते हैं सिस्टम। अगर इनका सारा ध्यान अपने डेवलपमेंट में होता तो हमें भी ये सारी चीजें करने की जरूरत ना पड़ती। तो भारत एक ऐसा देश है जो कि आजादी के बाद से आज तक 70 साल बाद भी आतंकवाद के खिलाफ लड़ रहा है। भारत ने यहां पर बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और भारत की प्रेसिडेंसी के अंतर्गत यहां पर क्या किया गया, यह रेजोल्यूशन पास किया गया यूएनएससी में, और इसके तहत अफगानिस्तान को एक सर्कुलर जारी किया गया कि आप इस चीज का खास ख्याल रखें कि किसी भी देश पर आक्रमण नहीं करेंगे और दूसरी चीज आतंकवाद को पनाह नहीं देंगे, अदरवाइज आपके खिलाफ एक्शन किया जाएगा। यूएनएससी की बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क। कोई दिक्कत तो नहीं, सॉर्टेड। अगला question, India is building greater Male connectivity project, जिसको जीएमसीपी के नाम से भी जानते हैं, यह कौन से देश में बना रही है? कहने का मतलब यह है कि भारत जीएमसीपी कौन से देश के अंदर बना रहा है? तो जीएमसीपी मतलब ग्रेटर माले कनेक्टिविटी, और माले कहां की कैपिटल है? माले मालदीव्स की कैपिटल है। तो ध्यान रखिए, मालदीव्स के अंदर एक बहुत बड़े ब्रिज को लेकर एक प्रोजेक्ट बनाया गया है और इस प्रोजेक्ट को रन कराया जा रहा है भारत सरकार की तरफ से। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? GMCP, greater Male connectivity project. अब देखिए इस प्रोजेक्ट का मेन मोटो क्या है। इसका मेन मोटो यह है कि मालदीव्स के अंदर कई सारे जो आइलैंड्स हैं, जैसे देखिए ये एक आइलैंड हो गया, ये आइलैंड हो गया, ये हो गया, ये हो गया, इन सभी आइलैंड को ब्रिज के थ्रू कनेक्ट किया जा रहा है। तो ये देखिए यहां पर एक ब्रिज बनेगा जिससे ये दोनों कनेक्ट हो जाएंगे, यहां पर ब्रिज बनेगा, यहां पर ब्रिज बनेगा, ऐसे करके ब्रिजेस के थ्रू क्या किया जाएगा, इन सभी आइलैंड्स को कनेक्ट किया जाएगा। इससे क्या होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। ओके, तो जिसके लिए भारत सरकार मालदीव्स की मदद कर रही है। यहां पर जो ब्रिज बन रहा है जीएमसीपी के अंतर्गत, ये कितने किलोमीटर लंबा है? ये 6.7 किलोमीटर लंबा ब्रिज बनाया जा रहा है। ओके, और मालदीव्स की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव्स में इस टाइम पर राष्ट्रपति हैं Ibrahim Mohamed Solih. Indonesia capital Jakarta, Bhutan की कैपिटल थिम्पू, बांग्लादेश की कैपिटल ढाका। कोई समस्या तो नहीं, सॉर्टेड ना। अगला क्वेश्चन, ये कौन सा मंत्रालय है जिसके द्वारा अभी हाल ही में वाई ब्रेक नाम का एप्लीकेशन लॉन्च किया गया था? बताओ जरा कमेंट बॉक्स में लिखकर जल्दी से, वाई ब्रेक नाम का एप्लीकेशन कौन से मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? रेलवे, जल शक्ति, स्पोर्ट्स या फिर आयुष मंत्रालय? बताओ ये कौन सा मंत्रालय है जिसके द्वारा अभी हाल ही में वाई ब्रेक नाम का एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? बताइए।
No idea. Simran Singh और हनी श्रीवास्तव और जॉर्डन, इन तीनों के सबसे पहले और सटीक आंसर आए हुए हैं। जो लोग भी यहां पर आयुष मंत्रालय आंसर कर रहे हैं उन सभी का आंसर सही है। आयुष मंत्रालय के द्वारा वाई ब्रेक एप्लीकेशन इसलिए लॉन्च किया गया है कि यह आपको हेल्थ एंड फिटनेस के, बा, के बारे में बताएगा। मतलब लाइक आप अपनी डेली की दिनचर्या इस एप्लीकेशन के थ्रू बना सकते हो। डेली आपको एक्सरसाइजेस में क्या चीजें प्रेफर करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपको वेट भी रिड्यूस करना है और आप कार्डियक पेशेंट भी हो, तो उस केस में आपकी एक्सरसाइज ऐसी होनी चाहिए ना कि आपके हार्ट बीट बहुत ज्यादा ना हो, या फिर कितने कितने इंटरवल्स में आपको एक्सरसाइज करनी है। तो ये एक इतना बेहतरीन एप्लीकेशन है जो कि आपको आपकी बॉडी टाइप के हिसाब से सारी एक्टिविटीज बता देगा। आयुष मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया। ध्यान रखिए आयुष मंत्रालय इस टाइम पे किसके पास है? सब नंदा सोनवाल के पास है। और आयुष में आयुष का फुल फॉर्म क्या है? A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddha और एच फॉर होम्योपैथी। स्पोर्ट्स मंत्रालय अनुराग ठाकुर के पास है, जल शक्ति मंत्रालय गजेंद्र सिंह शेखावत के पास और रेलवे मंत्रालय अश्विनी वैष्णव के पास है। अगला क्वेश्चन है, इस साल पोषण माह अभियान जो है इसको सेलिब्रेट किया गया कौन से महीने में? तो पोषण माह अभियान अभी हाल ही में सितंबर के महीने में सेलिब्रेट किया गया। कब से कब तक सेलिब्रेट किया गया? तो ध्यान रखिएगा 1 से लेकर 30 सितंबर तक सेलिब्रेट किया गया। अब ये पोषण माह मंत्रालय अभियान है क्या? इसके तहत भारत में हर वो महिला जो कि बच्चे को जन्म देने वाली है, मतलब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी है, उन महिलाओं को यहां पर <clears throat> अवेयर किया जाता है कि किस तरीके से वो अपने होने वाले बच्चों को कुपोषण से बचा सकती हैं। जैसे कि यहां पर उन माओ को यह बताया जाता है कि किस तरीके से जो न्यू बॉर्न बेबी हैं उनके लिए मां का दूध कितना ज्यादा फायदेमंद है। तो ब्रेस्ट फीडिंग के क्या-क्या फायदे हैं। एक्चुअली जो ब्रेस्ट फीडिंग होती है वो न्यू बॉर्न बेबी को 12 तरीके की बीमारियों से बचाती है। उसके अलावा कुछ टाइम तक उनको अन्न वगैरह नहीं देना होता। ये सारी चीजें एक्चुअली ये एक अवेयरनेस कैंपेन है जिसके तहत पूरे भारत भर में ट्राइबल कम्युनिटीज वाले एरियाज में और जो आपके बैकवर्ड एरियाज हैं जहां पर अवेयरनेस की कमी है वहां पर महिलाओं को ये सारी चीजों से अवेयर किया जाता है कि किस तरीके से वो बच्चों को कुपोषण से बचा सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, according to prime minister Narendra Modi speech on 15 अगस्त, आपसे ये कह रहा है इस बार 15 अगस्त में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो स्पीच दी थी दिल्ली से, उनकी स्पीच के आधार पर कितनी वंदे भारत ट्रेन हैं जो कि इंडियन रेलवे को दी जाएंगी। तो इंडियन रेलवे को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की स्पीच के आधार पर 102 ट्रेन देने का वादा किया गया है। 102 वंदे भारत ट्रेन इंडियन रेलवे को दी जाएगी। अब यहां पर समझिए एक चीज और, कई सारे क्वेश्चन यहां से निकल के आएंगे। पहली चीज तो आपको यह ध्यान होना चाहिए कि अभी कितनी वंदे भारत चल रही हैं। तो अगर आपसे पूछे करंटली कितनी वंदे भारत चल रही हैं, तो करंटली 2 वंदे भारत चल रही हैं। पहली चीज कहां से कहां तक चल रही है, एक तो आपकी चलती है दिल्ली से लेकर जम्मू कटरा तक, माता वैष्णो देवी मंदिर तक। और दूसरी जो आपकी चलती है वो दिल्ली से लेकर चलती है वाराणसी तक, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। ठीक है, तो ये दो ट्रेनें अभी चल रही हैं। इसके अलावा अगले साल 2022 है और 2022 में हम लोग अपने इंडिपेंडेंस डे की 75वीं एनिवर्सरी मना रहे हैं। तो भारत सरकार का यह मोटो है कि जब हम लोग 75वीं एनिवर्सरी 15 अगस्त को अगले साल मना रहे होंगे तो इंडियन रेलवे के पास 75 वंदे भारत होनी चाहिए। कितनी? 75। तो पहली चीज तो हमारा यह टारगेट है कि दो से अगले साल सीधे कितनी हो जाएंगी ट्रेनें, 75 वंदे भारत एक्सप्रेस चल रही होंगी पूरे भारत में 2022 तक। और 102 करने का जो टारगेट है, जो अभी मैंने आपको बताया 102 करने का टारगेट है, ये कब तक का है? ये 2024 तक का है। बात आगे समझ क्या कहने का मतलब है। इसके तहत एक और क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि अभी हाल ही में भारत सरकार के द्वारा कितनी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए टेंडर निकाला गया है? तो ध्यान रखिएगा 58 ट्रेनों के लिए टेंडर निकाला गया है। कोई दिक्कत तो नहीं? अब आप खुद देख लो कितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। एक बार फिर से आपको समझा देता हूं। टोटल कितनी वंदे भारत एक्सप्रेस चलानी है? 102 चलानी है, जिनमें से अभी केवल दो चल रही हैं करंट में, मतलब 100 ट्रेनें और लॉन्च करनी है। ये 100 ट्रेनें कब तक लॉन्च करनी है? 2024 तक, मतलब 2024 तक 102 ट्रेनें इंडियन रेलवे को देनी है, जो कि सारी वंदे भारत होंगी। इसमें से अगले साल 2022 में 75वीं एनिवर्सरी मना रहे हैं, तो अगले साल तक पूरी 75 ट्रेनें हो जानी चाहिए, मतलब अगले साल तक 73 ट्रेनें और हम लोग लॉन्च कर देंगे, क्योंकि दो तो चल रही हैं, तो टोटल कितनी हो जाएंगी? 75। और वंदे भारत एक्सप्रेस जो है इसकी स्पीड कितनी है? तो ध्यान रखिएगा 160 किलोमीटर पर आवर। अगला क्वेश्चन, 2021 के इंडिपेंडेंस डे तक total how many PMJDY accounts has been opened? कहने का मतलब यह है कि इस बार 2021 का जो हम लोगों ने 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है, तब तक प्रधानमंत्री जन धन योजना के अंतर्गत कितने अकाउंट्स पूरे भारत में खोले जा चुके हैं? तो ध्यान रखिएगा 43 करोड़ अकाउंट। कितने? 43 करोड़ अकाउंट अभी तक पूरे भारत में प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खोले जा चुके हैं। प्रधानमंत्री जन धन योजना को साल 2014 में लॉन्च किया गया था। यह योजना केवल भारत की ही नहीं, पूरी दुनिया की इकलौती ऐसी योजना है जिसमें एक बार में सबसे ज्यादा बैंक अकाउंट खोले गए थे। कितने अकाउंट खोले गए थे? करीब करीब 14.5 करोड़ अकाउंट एक बार में खोले गए थे 2014 में। तो ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है पूरी दुनिया में, गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी यह दर्ज है कि भारत सरकार की यह योजना प्रधानमंत्री जनधन योजना, जिसके तहत सबसे ज्यादा अकाउंट एक बार में खोले गए हैं, ये सारे नो फिल अकाउंट खोले गए हैं। नो फिल अकाउंट का मतलब जीरो बैलेंस अकाउंट आप जिनको बोलते हो। अगला क्वेश्चन है, यह कौन सी सरकार है जिसके द्वारा राजीव गांधी साइंस सिटी की स्थापना करी जा रही है? हरियाणा, आसाम, महाराष्ट्र या फिर वेस्ट बंगाल? इसका आंसर आप लोग करोगे, जल्दी से बताइए। यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा राजीव गांधी साइंस सिटी की स्थापना करी जा रही है? बताइए।
Has anyone idea? बताओ जल्दी से। राहुल रंगा, निकेश छेत्री, आंसर सही है। जो लोग भी यहां पर महाराष्ट्र सरकार आंसर कर रहे हैं उन सभी का आंसर सही है। अब देखिए राजीव गांधी साइंस सिटी है क्या, इसके तहत रोबोटिक गैलरी लॉन्च करी जा रही है, ठीक है। रोबोटिक गैलरी के अलावा एक्वेरियम लॉन्च किए जाएंगे। अब देखिए इसका मेन मोटो क्या है। रोबोटिक गैलरी आपको यह बताएगी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी क्या है, मतलब आने वाली फ्यूचर में हमारी टेक्नोलॉजी क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है। इवन हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में चल भी रहे हैं, तो आने वाले टाइम में रोबोटिक दौर आने वाला है पूरे तरीके से। तो यहां पर रोबोटिक गैलरी इसलिए लॉन्च करी जाएगी जो कि आपको अवेयर करेगी, जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको अवेयर करेगी। दूसरी चीज एक्वेरियम, वर्ल्ड क्लास एक्वेरियम, जो कि आपको इस बारे में अवेयर करता है कि हमें मरीन हैबिटेट का भी ख्याल रखना चाहिए। तो ये इसका मेन मोटो है राजीव गांधी साइंस सिटी का, जो कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार लॉन्च करने जा रही है। और आसाम में हिमंता बिस्वा शर्मा की सरकार है, हरियाणा में खट्टर सरकार है और वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में निर्मला सीतारमन के द्वारा यह कौन सी मीटिंग है financial stability and development council की जिसकी अध्यक्षता करी गई है? तो ध्यान रखिएगा इस बार किसकी अध्यक्षता करी गई है, 24वीं, 19वीं, 38वीं या फिर 29वीं? क्या बता सकते हो कमेंट बॉक्स में लिखकर? आप लोग लगातार CURRENT AFFAIRS पढ़ रहे थे, बताइए बताइए जल्दी से। कुछ लोग 38वीं बोल रहे हैं, कुछ लोग 24वीं बोल रहे हैं। जॉर्डन आंसर सही है। जो लोग 24वीं बोल रहे हैं उन सभी का आंसर सही है। तो आपको ध्यान रखना है इस साल financial stability and development council की 24वीं मीटिंग की अध्यक्षता करी गई है फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के द्वारा। एक चीज और ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन यह भी पूछ सकता है एफएसडीसी की अध्यक्षता कौन करता है? तो हमेशा हमेशा जो भी फाइनेंस मिनिस्टर होगा वही एफएसडीसी की अध्यक्षता करेगा, मतलब चेयरपर्सन होगा। और एफएसडीसी का को चेयर कौन होता है? तो ध्यान रखिएगा को चेयर आरबीआई के गवर्नर होंगे हमेशा। तो इस टाइम पे कौन है? शक्तिकांत दास। इनके द्वारा एफएसडीसी को को चेयर किया गया और निर्मला सीतारमन के द्वारा चेयरमैनशिप इसकी करी गई। इसका मेन मोटो यह था कि भारत में जो फाइनेंशियल सेक्टर है उसको और बेहतर बनाना, डेवलप करना और उसके इंफ्रा को भी बेहतर करना। मतलब जैसे कि जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस हैं उनको बढ़ावा देना ज्यादा से ज्यादा, मतलब आप फोन पे, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, इनका यूज आप ज्यादा करें, यूपीआई पेमेंट गेटवे का यूज आप ज्यादा करें, कैश का लेन देन कम रखें। अगला क्वेश्चन है, which country has become first in Asia to launch a plastic pacts? आपसे कह रहा है पूरे एशिया में पहला देश ये कौन सा बन गया है जिसके द्वारा अभी हाल ही में प्लास्टिक समझौता शुरू किया गया है? चाइना, म्यांमार, भारत या इंडोनेशिया? तो ध्यान रखिएगा पूरे एशिया में हमारा भारत पहला ऐसा देश बन गया है जिसने प्लास्टिक समझौता लॉन्च किया है। अब ये प्लास्टिक समझौता है क्या? प्लास्टिक समझौता के तहत भारत सरकार हर वो वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी लाने जा रही है जिसके तहत आप प्लास्टिक को रिसाइकल कर सकते हो। ठीक है, अब एक चीज ध्यान रखिए, प्लास्टिक पूरी दुनिया के लिए एक प्रॉब्लम बन के अकर हुई है। अब इस केस में हर कंट्री प्लास्टिक पैक्ट से जुड़ने की कोशिश करेगा। तो अगर एशिया में भारत पहला ऐसा देश बन चुका है तो ध्यान रखिएगा हमेशा अब हम लीडिंग कंट्री ही रहेंगे पूरे एशिया में। इवन चाइना भी हमें इस केस में फॉलो करेगा, चाइना भी हमसे ही टेक्नोलॉजी इस केस में लेगा आने वाले टाइम में। अगर वो हमसे टेक्नोलॉजी नहीं भी लेते हैं तो ध्यान रखिएगा उन्हें इन पैक्ट्स के तहत हमारे साथ एग्री तो करके ही चलना पड़ेगा यूनाइटेड नेशंस के समक्ष। ओके, तो भारत एक तरीके से लीडिंग नेशन बन रहा है पूरे एशिया में प्लास्टिक पैक्ट्स को लेकर। या फिर आप आम भाषा में ऐसे बोल सकते हो कि प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए या फिर प्लास्टिक को रिसाइकल करने के लिए भारत पूरे एशिया में नंबर वन है। अगला क्वेश्चन है, Indian army has participated in multi nation military exercise जिसका नाम है ज़ैपेट 2021 इन विच कंट्री। कहने का मतलब यह है कि भारतीय सेना ने किस देश में एक बहुराष्ट्र सैन्य अभ्यास जिसका नाम है ज़ैपेट 2021 में भाग लिया था। ज़ैपेट 2021 नाम की जो मिलिट्री एक्सरसाइज है इसमें भारत ने हिस्सा लिया है। यह एक्सरसाइज कहां पर हुई इस साल? फ्रांस, रशिया, सऊदी अरेबिया या ईरान? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए आप। भारत ने हिस्सा लिया है एक मल्टीनेशन एक्सरसाइज में जिसका नाम है ज़ैपेट 2021। यह कहां पर इस साल हुई है? कई लोग ईरान बोल रहे हैं, कई लोग रशिया बोल रहे हैं और कुछ लोग सऊदी अरेबिया भी बोल रहे हैं। जो लोग रशिया बोल रहे हैं केवल उन्हीं का आंसर सही है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, यह एक्सरसाइज कहां पर हुई? रशिया में हुई। ओके, और रशिया में एक जगह है जिसका नाम है नेजनी। क्या नाम है? नेजनी, वहां पर हुई है। कितने देशों ने यहां पर हिस्सा लिया? टोटल 15 कंट्रीज ने यहां पर हिस्सा लिया। रशिया की कैपिटल है मॉस्को, फ्रांस की capital Paris, Saudi Arabia capital Riyadh और ईरान की कैपिटल तेहरान। अगला क्वेश्चन है, Indian Navy has conducted 28th edition of SIMBEX 2021 which with which country? साल 2021 की सिम्बेक्स एक्सरसाइज जो है इसका 28वां संस्करण भारतीय नौसेना ने किसके साथ कंडक्ट किया? तो भैया यहां पर एस का मतलब क्या है? एस का मतलब है सिंगापुर। देखिए इसका फुल फॉर्म क्या होता है सिम्बेक्स का? S for Singapore, I for India, multi maritime bilateral exercise. Total अगर एक बार में आप इसे देखो तो क्या बोलोगे? Singapore India maritime bilateral exercise. Okay, तो सिम्बेक्स हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी सिम्बेक्स की बात हो, मतलब सिंगापुर के साथ ही हम लोग कंडक्ट कर रहे हैं। ओके, तो सिंगापुर के साथ इस बार 28वां एडिशन संस्करण यहां पर आयोजित किया गया। सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी, जापान की कैपिटल टोक्यो, अभी ओलंपिक्स हुए थे ना। एक चीज और ध्यान रखना, टोक्यो ओलंपिक्स आपसे क्वेश्चन पूछेगा कौन सी डेट में स्टार्ट हुए थे, तो एक कमी स्टूडेंट्स को याद रह गया होगा, इस बार 23 जुलाई को टोक्यो ओलंपिक्स स्टार्ट हुए थे। ठीक है, टोक्यो ओलंपिक्स में इस बार हम लोगों ने कितने मेडल जीते हैं? भारत ने 7 मेडल जीते हैं टोक्यो ओलंपिक्स में। अगर आपसे पूछता है इस बार पैरालंपिक्स में हमने कितने मेडल जीते हैं, तो पैरालंपिक्स में 19 मेडल जीते हैं। और अभी मैंने आपको बता दिया है एशियन चैंपियनशिप में बॉक्सिंग में हम लोगों ने कितने मेडल जीते हैं, टोटल 6 गोल्ड जीते हैं, 6 गोल्ड जीते हैं, 5 ब्रोंज जीते हैं और 9 सिल्वर जीते हैं। तो अगर एशियन चैंपियनशिप में बात करें तो टोटल आप देख लो 9 5 14 और 6 20, टोटल 20 यहां पर जीते हैं। ओके, और जापान की कैपिटल टोक्यो, मालदीव्स की माले, मॉरिशस की capital Port Louis. Who has been elected as the vice president of Asian Squash Federation? अभी हाल ही में एशियन स्क्वैश फेडरेशन के वाइस प्रेसिडेंट के रूप में किसको इलेक्ट किया गया, क्या आप बता सकते हो इनका नाम क्या है? अभी हाल ही में एशियन स्क्वैश फेडरेशन के वाइस प्रेसिडेंट के रूप में किसको इलेक्ट किया गया, बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर, बताइए जल्दी से। अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया है। धीरज और मिमी, इनका आंसर आ चुका है और इन दोनों का आंसर सही है। इनका नाम है साइरस पोचा। ठीक है, क्या नाम है? साइरस पोचा। और ये भारतीय कोच हैं साइरस पोचा, जिनको एशियाई स्क्वैश फेडरेशन के उपाध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया है। इस टाइम पे एशियन स्क्वैश फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है, बता सकते हो? इस टाइम पे इसके प्रेसिडेंट कौन है? इनका नाम है डेविड वाई वाई मुई। क्या नाम है? David Y Y Mui. He is the president of Asian Squash Federation. अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं मनीष नारवाल और Singhraj Adhana have won a gold medal and silver medal in Tokyo Olympics. They are associated with which sport? कहने का मतलब यह है कि इस बार टोक्यो ओलंपिक्स में मनीष नारवाल और सिंहराज अधाना, इन दोनों ने गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल जीता। ये है मनीष और ये है सिंहराज अधाना, इन दोनों ने गोल्ड और सिल्वर मेडल जीता है। ये कौन से खेल से संबंध रखते हैं? तो ये दोनों पैराशूटिंग से संबंध रखते हैं। ठीक है, पैराशूटिंग में इन्होंने गोल्ड जीता है और इन्होंने सिल्वर जीता है। और पैरालंपिक्स में इस बार भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? तो ध्यान रखिएगा, इस बार हम लोगों ने, मैंने अभी आपको बताया था, 19 मेडल जीते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने औषधीय पौधे वितरित करने के लिए कौन सा अभियान अभी हाल ही में चालू किया था? बताइए इनमें से उस अभियान का क्या नाम है जिसके तहत भारत सरकार घर घर में जो औषधीय पौधे हैं, जिनको इंग्लिश में बोलते हैं मेडिसिनल प्लांट्स, ये बांटेगी भारत सरकार। बताइए। आयुष आपके द्वार, हरियाली जीवन है, औषधि सर्वेक्षण, your life our responsibility, इसका नाम क्या है जिसके तहत मेडिसिनल प्लांट भारत सरकार घरों घरों में बांटेगी? मेडिसिनल प्लांट का आप मतलब समझ रहे हो, किसी भी तरीके से दवा के तौर पर इन पौधों का यूज किया जाता है, जैसे कि लौंग हो गई, इलायची हो गई और पेपरमिंट हो गया, ठीक है, नीम हो गई, इस तरीके के सारे पौधे जो कि दवा के तौर पर यूज किए जाते हैं। बताइए। बहुत बढ़िया, जो लोग भी आंसर कर रहे हैं आयुष आपके द्वारा, उन सभी का आंसर सही है, ठीक है। आयुष आपके द्वार नाम का कैंपेन चलाया गया है। इसके तहत पहले फेज में कितने लोग बेनिफिशियरी होंगे? तो पूरे भारत भर में 75 लाख लोगों को टारगेट किया जा रहा है फर्स्ट फेज में। मतलब आप आमतौर पर बोल सकते हो पहले फेज में 75 लाख घरों में इस तरीके के औषधीय पौधे बांटे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना लॉन्च करी गई है? यह कौन सी राज्य सरकार है जिसने अभी हाल ही में आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना लॉन्च करी है? तो यह है अरुणाचल प्रदेश की सरकार। कौन सी सरकार है? अरुणाचल प्रदेश सरकार। आंसर किया आप लोगों ने? बोलो भाई, आंसर किया? Very good. अब देखिए इसका मेन मोटो क्या है। ये जो आत्मनिर्भर कृषि योजना है इसके तहत किस-, किसानों को सशक्त किया जाएगा। किसानों को वो ट्रिक्स बताई जाएंगी जिससे कि अरुणाचल प्रदेश के किसान कम से कम पैसे में ज्यादा से ज्यादा बेहतर फसल उगा सके, ठीक है। और आत्मनिर्भर बागवानी योजना का मेन मोटो क्या है? जैसे कि फलों और सब्जियों का उत्पादन वो कैसे बेहतर कर पाएंगे, ठीक है, मतलब फसलों में डाइवर्सिटी वो कैसे ला पाए। ओके, तो एक किसान को हमेशा अपनी फसलों को डाइवर्सिफाई करना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं करना चाहिए कि चावल की खेती कर रहा है तो पूरे जमीन पे चावल की खेती लगा दी या गेहूं की खेती लगा दी, ऐसा नहीं। पैसा तब अच्छा बनता है या प्रॉफिट अच्छा तब बनता है और रिस्क, मार्केट रिस्क से किसान तब दूर होता है जब वो अपनी फसलों को डाइवर्सिफाई कर देता है। कुछ एरिया में फूल की खेती कर दी, कुछ एरिया में मान लीजिए गेहूं की खेती कर दी, कुछ एरिया में चावल की खेती कर दी। ऐसे जब आप डाइवर्सिफाई करोगे तो एक फसल खराब भी हो गई तो दूसरी फसल आपको रिस्क से बाहर ले आएगी। अगला क्वेश्चन है, India has signed a project agreement for air launched unmanned aerial vehicle with which country. कहने का मतलब यह है कि भारत ने किस देश के साथ अभी हाल ही में air launched unmanned aerial vehicle के लिए एक पैक्ट पर हस्ताक्षर किए हैं। मतलब ये कौन सा देश है जिससे हम अनमैन्ड एरियल व्हीकल ले रहे हैं, मतलब आसमान में दौड़ने वाले ऐसे लाइट वेटेड एयरक्राफ्ट जिनको बिना पायलट की मदद से सिर्फ रिमोट से ऑपरेट किया जाता है। रशिया, इजराइल, अमेरिका या फिर फ्रांस। ये पैक्ट हमने किसके साथ अभी हाल ही में साइन किया है?
आंसर कर सकते हो क्या आप कमेंट बॉक्स में? यह पैक्ट अभी हाल ही में किसके साथ साइन किया गया है? जो लोग यूएस बोल रहे हैं, अमेरिका बोल रहे हैं, केवल उन्हीं का आंसर सही है। आपको बता दूं, यह पैक्ट अभी हाल ही में अमेरिकी सरकार के साथ पैक्ट साइन किया गया है, ठीक है। और अमेरिका में जे बिडेन की सरकार है। जे बिडेन की पार्टी का नाम क्या है? इनकी पार्टी का नाम है डेमोक्रेटिक पार्टी। और इसराइल में इस टाइम पे सरकार किसकी है? बेंजामिन नेतन्याहू की। यहां पर सॉरी माफी चाहता हूं, नेफ्ताली बेनेट की सरकार आ चुकी है। और क्या बता सकते हो नेफ्ताली बेनेट के अलावा, नेफ्ताली बेनेट तो इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं, इजराइल के अभी हाल ही में राष्ट्रपति कौन बने थे? तो नाम ध्यान रखिएगा, इसाक हेर्जोग। क्या नाम है? Isaac Herzog. रशिया में व्लादिमीर पुतिन की सरकार है, आपको पता ही है, और फ्रांस में इमैनुअल मैक्रोन की सरकार है। और क्लास के बारे में आप लोगों को अपडेट दे देता हूं, जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है, काफ़ी टाइम से क्लास नहीं हो रही थी, करीब दस दिन से क्लास नहीं हो रही थी। उसका रीज़न क्या है कि मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, कुछ इंजरी वगैरह भी हो गई थी। वो इंजरी तो अब बिल्कुल छोटी सी बची हुई है, मैं लिखने की भी कंडीशन में नहीं था। एक छोटा सा एक्सीडेंटल केस था और उसके बाद मैं अस्थमैटिक भी हूँ, तो दिवाली में वो प्रॉब्लम भी बढ़ गई, जिसकी वजह से <clears throat> डेली मुझे नेबुलाइज कराना पड़ रहा था खुद को। मशीन के कांटेक्ट में डेली आ रहा था, मतलब ऐसे समझ लो उधार की हवा मिल रही थी, तब जाके मैं सांस ले पा रहा था, ऑक्सीजन की समस्या हो रही थी, तो इन सारी दिक्कतों से मैं जूझ रहा था। तो अभी मुझे पता है करीब करीब सात दिन बचे हुए हैं आपके जीडी एग्जाम के, तो एक बार लग जाते हैं और जितना हो सकेगा दम भर डेली अब यहाँ पर क्लास होगी और प्लस में भी क्लास होगी और स्पेशल क्लास तो डेली होगी होगी, ये बाकी आप देखोगे। और कल सुबह सुबह मैं स्पेशल क्लास भी लॉन्च करके आपको अनाउंस कर दूंगा यूट्यूब पर, सारी चीज़ें आपको सुबह तक पता लग जाएंगी, ठीक है। तो फिलहाल बस यही प्लान है और आपका पेपर अच्छा होगा, इसके लिए बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। गारंटीड आपने अगर पहले से तैयारी करी हुई है तो ज़रूर पेपर अच्छा होगा, ठीक है ना। बाकी बहुत ज़्यादा मत सोचो, बस विल रखिए, जहां विल है वहीं पर क्या है, सक्सेस है। जैसे कि बोलते हैं ना, क्या देश धनवान है लेकिन जनता गरीब है, तो देश अगर धनवान है और जनता गरीब है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ there is a lack of will. बात आई समझ? मतलब देश में पैसा है, देश धनवान है, लेकिन जनता गरीब घूम रही है, इसका मतलब क्या हुआ? There is a lack of will. आपके अंदर विल नहीं है कि आप अपने ही देश में जो पैसा है उसको अपने लिए डिजर्विंग बना सको। क्या आप उस पैसे के लिए डिजर्विंग हो? तो वैसे ही क्या आप सक्सेस के लिए डिजर्विंग हो? ठीक है, तो there is a lack of will. अगर आपके अंदर विल ही नहीं है, आप केवल उन लोगों को सोचते हो जो दिन रात सिर्फ शिकायतें किया करते हैं, जो दिन रात यही सोचा करते हैं कि कौन से मास्टर में कमी है, कौन सी एकेडमी में कमी है, उनसे कुछ नहीं होने वाला। वो जीवन भर सिर्फ और सिर्फ कंप्लेन करते रहेंगे, कुछ टाइम बाद तुम भी वैसे ही हो जाओगे, ठीक है ना। So there is a lack of will. Will की अगर लैक है तो कुछ नहीं हो पाएगा, विल की लैक हटा दोगे सब कुछ होने लगेगा। तो विल की लैक हटाओ, विल अपने अंदर पैदा करो कि हाँ ये तो हो सकता है और जरूर होगा, हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा यार, बच के कहां जाएगा, ठीक है ना। वो विल होनी चाहिए।
ओके, तो ध्यान रखिए इस स्टेटमेंट को हमेशा ध्यान रखिएगा। कई बार आप लोगों ने सुना होगा, लिखा हुआ आप देखोगे, देश धनवान है लेकिन जनता गरीब है। रीजन, आपके अंदर विल ही नहीं है, आपके अंदर स्पार्क ही नहीं है, आग ही नहीं है, होगा क्या यार। तुम आदमी ही ऐसे हो जो पांच हजार महीना में खुश हो जाते हो, तो तुम पांच हजार महीना के ही आदमी रहोगे ना यार हमेशा। बात आ रही है समझ? ओके, सो डोंट बी संतुष्ट विद योर सक्सेस। अगर आपको एक सक्सेस मिली है तो उसके बाद ऐसा नहीं है कि आगे सक्सेस नहीं है, आगे और बड़ी सक्सेस आपका इंतजार कर रही है। डिपेंड ये करता है आप कितनी बड़ी सक्सेस में सेटिस्फाई हो जाते हो। तो इन चीजों का ख्याल रखिए। बाकी पेपर देने जाइए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। उससे पहले आपको बाकी जितने भी टॉपिक्स हैं, जैसे मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई, बुक्स एंड ऑथर्स हो गए, ये सब मैंने प्लान किए हुए हैं। चौदह पंद्रह तारीख तक वो सब आपको मिल जाएगा, क्योंकि डेली मैं आठ बजे यहां पर मिलूंगा। बस कल की क्लास सात बजे हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, we have observed international day of charity on which date. अंतरराष्ट्रीय दिवस चैरिटी के लिए कौन से दिन मनाया जाता है, या हिंदी में बोलें तो अंतरराष्ट्रीय परोपकार दिवस कौन से दिन मनाया जाता है? तो हर साल यह दिवस पांच सितंबर को मनाया जाता है। ओके, और पांच सितंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि मदर टेरेसा का जन्मदिन होता है। <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं? ये देखिए हमारे बीच में है यादव सौरभ, इनका कहना है, ये यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कहते फिर रहे हैं लड़कियों से कि नंबर दे दो इनको। मतलब ये जीवन में इतने तन्हा हैं, इनके जीवन में इतने निराशा है कि कोई इनसे बात तक नहीं करता, इनको कोई मुंह नहीं लगा रहा है आजकल। तो इतने ज्यादा ये तन्हा हो चुके हैं कि यहाँ पे ये भीख मांग रहे हैं आके। कमेंट सेक्शन में ये व्यक्ति भीख मांग रहा है और कह रहा है कोई नंबर दे दो। आगे आप जीवन समझ लीजिए किस स्थिति पर चल रहा है, कौन सी पटरी पर चल रहा है। और बनना इनको भी सुल्तान है, लेकिन इनको यह नहीं पता कि सुल्तान बनने के लिए गर्दन और इरादे दोनों मजबूत होने चाहिए। इतना तन्हा व्यक्ति है ये कि किताबों में दीदा नहीं लग रहा है, कलम हाथ से छूट जा रही है और उंगलियां चल रही हैं किस लिए? कि गर्ल्स कोई नंबर दे दो। क्या ही कहा जाए, देश परेशान है किससे? हाँ, we have observed national teachers day on which date. राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हम लोग कौन से दिन मनाते हैं? तो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस भी सेम डेट को ही मनाते हैं, पांच सितंबर को मनाया जाता है। और किसकी याद में मनाया जाता है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की याद में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी का परीक्षण शुरू किया है? चलिए बताइए, अभी हाल ही में पूरी दुनिया में यह पहली स्पेस एजेंसी कौन सी है जिसके द्वारा इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी की टेस्टिंग लॉन्च करी गई थी? मतलब बहुत जल्द इलेक्ट्रिक एयर टैक्सीज चलने लगेंगी। बताइए जल्दी से।
बताइए जल्दी से, which one is the correct answer? Option है आपके सामने जाक्सा, इसरो, रॉस्कॉस्मोस या नासा। बताइए, हैज एनीवन आइडिया? नासा जो लोग बोल रहे हैं उन सभी का आंसर सही है, ठीक है। देखो इसका मेन मोटो क्या है, जैसे आप मतलब आमतौर पर आप देखते हो ना यार हेलीकॉप्टर्स होते हैं। अब हेलीकॉप्टर जो है, हेलीकॉप्टर अगर आपको एज अ टैक्सी व्हीकल ले जाने लगे एक जगह से दूसरी जगह पर, तो वो टैक्सी नहीं कहलाएगा, क्योंकि हेलीकॉप्टर में फ्यूल ही इतना ज्यादा लग जाता है कि आम आदमी उसको बियर नहीं कर सकता। अब इस केस में बैटरी बेस्ड हेलीकॉप्टर चलाया जा रहा है और ये नासा इसको टेस्ट कर रही है। तो आने वाले टाइम में आपको अगर एक जगह से दूसरी जगह बहुत जल्दी पहुंचना है और बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करना है, तो उस केस में आप इलेक्ट्रिक एयर टैक्सीज का यूज कर पाओगे। अब देखिए इसके पीछे मेन मोटो क्या है, टैक्सी अगर नाम जुड़ गया है तो किराया एफिशिएंट होना चाहिए, किराया ऐसा होना चाहिए कि लोग बियर कर पाए, ओके। और वो चीज नॉर्मल फ्यूल में पॉसिबल नहीं है, वो चीज सिर्फ और सिर्फ बैटरी में ही पॉसिबल हो पाएगी। इस वजह से यह परीक्षण नासा के द्वारा किया जा रहा है। नासा की स्थापना 1958 में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन। और नासा के अभी हाल ही में नए एडमिनिस्ट्रेटर बनाए गए हैं इसी साल 3 से 4 महीने पहले। इनका नाम क्या है, सभी लोग ध्यान रखना, बिल नेल्सन। क्या नाम है? Bill Nelson. नाम ध्यान रखना, ये ये भी CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है, आपसे पूछ सकता है नासा के नए एडमिनिस्ट्रेटर कौन बनाए गए हैं, बिल नेल्सन। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जो कि शेयर्ड डेस्टिनी 2021 नाम की मिलिट्री एक्सरसाइज को होस्ट कर रहा है? तो इस साल शेयर्ड डेस्टिनी 2021 नाम की जो मिलिट्री एक्सरसाइज है इसको कंडक्ट किया गया कौन से देश के द्वारा? चाइना के द्वारा इसको कंडक्ट किया गया। और आपको बता दूं इसमें इन्हीं चार देशों ने हिस्सा भी लिया है। कौन कौन से देश? थाईलैंड, चाइना, मंगोलिया और पाकिस्तान। ओके, बाकी इनका तो आपको पता ही है, पिशाचपुरी, ये इन्हीं के साथ जुड़े रहते हैं। चाइना कोई भी एक्सरसाइज कंडक्ट करेगा इनको जाना ही जाना है, ठीक है। हाँ, वैसे इनके पिताजी दूसरे हैं, इनके पिताजी दूसरे हैं, यहां बैठे हुए हैं, लेकिन इन्होंने अपना दूसरा पिताजी बना लिया है। किसको? इनको बना लिया है, चंडालपुरी को। तो इनके साथ कोई भी एक्सरसाइज होएगा ना तो ध्यान रखना, कभी भी आपसे पार्टनर कंट्री पूछे तो ये आपके लिए हिंट है, आंख बंद करके लगा देना, ये तो होएंगे ही होएंगे, ये होएंगे ही होएंगे, ठीक है ना। इन्होंने इनको अपना ससुर मान लिया और इन्होंने इनको अपना नाती मान लिया। हम्म, अगला question, thirteenth BRICS summit will be held on September 9, 2021 under the chairmanship of which country? कहने का मतलब यह है कि तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो अभी हाल ही में 9 सितंबर को हुआ था, कौन सी देश के द्वारा <coughs> इसकी अध्यक्षता करी गई इस साल? मतलब सीधा सा क्वेश्चन है, 2021 में ब्रिक्स की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है, बताइए। भारत, रशिया, चाइना या Brazil? Which one is the correct answer? बोलो जल्दी से। विकास श्रीवास्तव जी काफी पीछे हैं आप, आंसर करिए, आगे क्वेश्चन बढ़ चुका है।
बताइए जल्दी से। Has anyone idea? Bharat अध्यक्षता कर रहा है, बिल्कुल सही। विजय मीना, शोभी पचौरी, आंसर सही है। जो लोग भी भारत आंसर कर रहे हैं उन सभी का आंसर सही है, ठीक है। अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछे कि भारत ने इस बार ब्रिक्स की कौन सी बार अध्यक्षता करी है, तो ध्यान रखिएगा यह तीसरी बार है जब भारत ने अध्यक्षता करी है। बाय the way BRICS के बारे में आपको बता दूं, पहले ये ब्रिक हुआ करता था जब इसकी स्थापना साल 2006 में करी गई थी। 2010 में ये ब्रिक्स बन गया। क्या बन गया? ब्रिक्स, मतलब एस फॉर साउथ अफ्रीका इसमें जुड़ गया। कब? 2010 में। तो कभी भी अगर लिखा हो ब्रिक्स की स्थापना कब करी गई, तो आपका आंसर होगा 2010। वैसे आप गूगल पे देखोगे तो 2006 लिखा मिलेगा। वो इसलिए लिखा मिलेगा क्योंकि ये जो ब्रिक है ये शुरुआत 2006 में इसकी हुई थी। जब ये ब्रिक्स बना तो 2010 था। इसके बाद इन्होंने अपना एक बैंक बनाया जिसको हम लोग न्यू डेवलपमेंट बैंक के नाम से जानते हैं, एनडीबी। 2014 में बनाया गया था, ठीक है। और एनडीबी ने पिछले साल 2020 में ब्रिक्स को 5 बिलियन डॉलर की धनराशि दी। कितनी? 5 बिलियन डॉलर की धनराशि दी थी कोविड पेंडेमिक के तहत। और एनडीबी का हेडक्वार्टर क्या है? ये जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है ब्रिक्स का, इसका हेडक्वार्टर क्या है? संघाई इसका हेडक्वार्टर है। क्या है? संघाई, चाइना। अगला क्वेश्चन है, निपा वायरस अभी हाल ही में कौन से राज्य में पाया गया था? बताइए जल्दी से। निपा वायरस अभी हाल ही में कौन से राज्य में पाया गया था? उड़ीसा, तमिलनाडु, केरल या फिर महाराष्ट्र? आंसर करिए, तब तक मैं आपको बताता हूं निपा वायरस निकला किससे है। देखिए निपा वायरस किन किन चीजों में हो सकता है। बेसिकली ये जो वायरस है ये चमगादड़ से निकला हुआ है, बैट से, ठीक है। अब देखिए चमगादड़ क्या है, ये पेड़ों में बैठ जाते हैं रातों में जाकर, ठीक है। तो पेड़ों में अगर ये बैठ रहे हैं तो ऐसे पेड़ जिनसे हम कुछ ना कुछ कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे कि फल हो गए या सब्जी हो गए। जैसे कि देखो सब्जियों के जो पौधे होते हैं वो तो काफी नीचे होते हैं, लेकिन ऊपर वाले जो पेड़ होते हैं जिनकी हाइट ज्यादा होती है वो फलों के होते हैं ज्यादातर। तो फलों में निपा वायरस भी पाया जा रहा है। फलों में क्यों पाया जा रहा है? क्योंकि ये चमगादड़ जाके इन्हीं फलों की डालियों में बैठ जाते हैं और उनसे वो वायरस कहां फैल जाता है? फलों में, और फलों को कंज्यूम कर लेता है इंसान, ओके। और इंसान जो मल कर रहा है, जो वेस्ट डाइजेस्टिव सिस्टम से निकाल रहा है, वो जाहिर सी बात है कुछ पशु हैं जिनके पास जा रहा है, और पशु क्या है, ये भी अफेक्टेड हो रहा है। बात आ रही है समझ? तो ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी साइकिल बन रही है जिसके थ्रू निपा वायरस क्या है, फैल रहा है, ओके। बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से। जी हाँ, जो लोग केरल आंसर कर रहे हैं उन सभी का आंसर सही है। पक्का लॉक कर दूं? देख लो, आंसर सही है, ठीक है, Kerala is the right answer. मतलब यार बेशर्मी की हद हो गई, ये व्यक्ति अभी भी नंबर मांगना बंद नहीं कर रहा है। मुझे याद आ रहा है जब मैं हॉस्टल में था उस टाइम पे मैं ट्रेन से ट्रैवल किया करता था, तो कभी आप लोग ट्रेनों वगैरह में जाना और ट्रेनों के बाथरूम वाथरूम में जाना, तो वहां पे आपको कुछ ऐसे कोट्स लिखे मिलेंगे, वहां दिल बना होगा, दिल के अंदर दिल बना होगा, उसके बाद एक बड़ा सा एरो लगा होगा, उसमें लिखा होगा this weds this, Sonu weds Preeti, या फलाना वेट्स ढिमकाना, ये सब लिखा होगा। और नीचे लिखा होगा कॉल मी, एक नंबर भी लिखा होगा कोई। उसके बाद कभी किसी बाथरूम में जाके देखोगे रेलवे के, वहां पे भी ये सारी हरकतें हो रखी होती हैं। तो ये ऐसे ही लोग होते हैं जिनके जीवन में इतना खालीपन है कि वो नंबर बांट रहे हैं या नंबर चाहते हैं किसी के। इनको सिर्फ और सिर्फ क्या है कि एक बार नंबर लगाना है, नंबर लगा के हाय और हेलो ही कोई बोल दे उतने में ही काम हो जाएगा। मतलब क्या है, वर्ड्स ही नहीं है जीवन की। आप देखिए दिशा, दिशा किधर जा रही है। तन्हाई का आलम मत कहिए, तन्हाई का आलम मत कहिए, जो बेचते थे दर्द दवाए दिल वो अपनी दुकान बढ़ा गए। अगला question, Which state government has decided to impose a ban on online games और बैटिंग? कहने का मतलब यह है कि यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में एक सर्कुलर पास किया गया कि ये हर तरीके के वो ऑनलाइन गेम बैन करने जा रहे हैं जिससे सट्टेबाजी होती है। बताइए, बताइए जल्दी से, यह कौन सी राज्य सरकार है भारत की जो कि बहुत जल्द हर तरीके के ऑनलाइन गेम्स एंड बेटिंग्स पर प्रतिबंध लगाने जा रहे हैं? बताइए, बताइए जल्दी से, Which one is the right answer? जो बेचते थे दर्दे दवाई दिल वो अपनी दुकान बढ़ा गए, खत्म हो गया इनका काम। <laughs> Karnataka is the right answer. ठीक है, और क्या कर्नाटक भारत की पहली ऐसी राज्य सरकार है जो कि ऑनलाइन गेमिंग या बैटिंग पर बैन लगाने जा रही है? आंसर है नो। कर्नाटक देश की तीसरी ऐसी राज्य सरकार है। पहली राज्य सरकार है तमिलनाडु और दूसरी राज्य सरकार है केरला। तमिलनाडु और केरल के बाद तीसरी राज्य सरकार है कर्नाटक, जो कि अब इसको बैन कर चुकी है। ठीक है, तो तीनों आपको ध्यान रखना है। बाकी कर्नाटक में बसवराज बोम्मई की सरकार है, तमिलनाडु में एम के स्टालिन की सरकार है, केरल में पिनाराई विजयन की सरकार है। पिनाराई विजयन अभी हाल ही में चार से पांच महीने पहले दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं केरल के। बाकी आपको पता ही है गोवा में प्रमोद सावंत की सरकार है। और एक क्वेश्चन और, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने अपना खुद का थिंक टैंक लॉन्च किया है? जैसे भारत सरकार का थिंक टैंक है जिसको आप लोग नीति आयोग के नाम से जानते हो, ठीक है। नीति आयोग का काम क्या होता है? ये भारत सरकार के लिए पॉलिसीज लॉन्च करते हैं। उसी तरीके से गोवा सरकार ऐसी सरकार अभी हाल ही में बन गई है जिसने अपना थिंक टैंक लॉन्च किया है खुद का, जिसका नाम है गिफ्ट। क्या नाम है? गिफ्ट। तो ये जो गिफ्ट नाम का थिंक टैंक है ये गोवा के लिए पॉलिसी बनाने का काम करेंगे, जिसके तहत गोवा के अंदर नए नए प्रोजेक्ट्स और स्कीमें लॉन्च करी जाएंगी। गोवा में प्रमोद सावंत की सरकार है।
अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा गल्फ कंट्री है जिसके द्वारा अभी हाल ही में नया ग्रीन वीजा लॉन्च किया गया? कतर, ओमान, सऊदी अरेबिया या यूनाइटेड अरब अमीरात? <coughs> बता सकते हो कमेंट बॉक्स में लिखकर। आपसे कह रहा है ये कौन सा गल्फ कंट्री है जिसके द्वारा अभी हाल ही में इनका नया ग्रीन वीजा लॉन्च किया गया है। ग्रीन वीजा वो फैसिलिटी है कि ये वीजा जिसको भी दिया जाता है सरकार की तरफ से उसको रहने की फैसिलिटी दी जाएगी इस देश में, और साथ में वहां पर अगर आप व्यापार करते हो तो व्यापार में तरह तरह की सब्सिडीज भी आपको दी जाएंगी, मतलब टैक्स में आपको छूट दी जाएगी, रिबेट दिया जाएगा। तो बताइए कौन सी देश की सरकार है जिसने अपना न्यू वीजा पॉलिसी लॉन्च करी है या ग्रीन वीजा नया लॉन्च किया है? बिल्कुल सही, UAE is the right answer, United Arab Emirates. और यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. सऊदी अरेबिया की कैपिटल रियाद, ओमान की कैपिटल मस्कट और कतर की कैपिटल दोहा। और एक चीज और ध्यान रखना, अभी हाल ही में पहले बॉलीवुड एक्टर कौन बन गए हैं जिनको गोल्डन वीजा मिला है? तो ध्यान रखिएगा संजय दत्त, संजय दत्त। अगला question, President Ramnath Kovind confers National Teachers Award to how many teachers? इस साल पूरे भारत में कितने ऐसे शिक्षक हैं जिनको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की तरफ से नेशनल टीचर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार टोटल 44 टीचरों को इस बार दिया गया प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद की तरफ से। एक चीज और, अभी हाल ही में एक नया रिकॉर्ड बना दिया गया कई सालों के बाद किसी राष्ट्रपति के द्वारा, और वो है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद, जिनके द्वारा रेल यात्रा करी गई। तो इन्होंने अपनी पहली रेल यात्रा कहां से कहां तक करी थी? तो ध्यान रखिएगा, इनका घर कहां पे है? कानपुर इनका घर है। तो इन्होंने जो रेल यात्रा करी थी वो दिल्ली से लेकर कानपुर तक करी थी, ओके। और उसके बाद कानपुर से लखनऊ भी गए थे रेल के ही थ्रू। अगला क्वेश्चन है, which payment aggregator launch first Indian digital payment interactive? इसका नाम क्या है? इसको बोलते हैं जियो स्पेशल प्लेटफॉर्म, पल्स प्लेटफॉर्म। कहने का मतलब यह है कि एक भारत का पहला ऐसा भुगतान एग्रीगेटर कौन सा बन गया है जिसके द्वारा भू स्थानिक प्लेटफॉर्म पल्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है? गूगल पे, वोडाफोन एम पैसा, पेटीएम या फिर फोन पे। बता सकते हो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर। फिर मैं आपको बताता हूं इसका मेन मोटो क्या है। चलिए पहले बता देता हूं इसका मेन मोटो क्या है। <coughs> ये ऐसा पेमेंट एग्रीगेटर है जिन्होंने अपना खुद का जियो स्पेशल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। अब इसके तहत आप इनके इंटरफेस के तहत आसपास में होटल्स देख सकते हो कौन कौन से हैं, एटीएम कहां कहां पर हैं, कितनी कितनी दूरी पर हैं, कौन कौन से बैंक के एटीएम्स हैं, ठीक है, कैफेटेरियाज या फिर आपको रेस्टोरेंट वगैरह ढूंढने तो वो भी आपको मिल जाएंगे, हॉस्पिटल्स वगैरह, इस तरीके के आपको कोई भी संस्थान चाहिए तो इनका ये जियो स्पेशल प्लेटफॉर्म बता देगा आपको।
अब बताओ, ज्यादातर लोग पेटीएम आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग गूगल पे भी वाले हैं। सिमरन सिंह का आंसर सही है, लेकिन जो लोग यहां पर फोन पे आंसर कर रहे हैं, ठीक है, मैत्री मुखर्जी आंसर सही है। जो लोग फोन पे आंसर कर रहे हैं केवल उन्हीं का आंसर सही है, ठीक है। और पिछले साल फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए थे? आमिर खान। अगला क्वेश्चन, ये कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है which has bought 3.9% of the shares of the Bank of India through open market acquisition? कहने का मतलब यह है कि यह कौन सी बीमा कंपनी है जिसने खुले बाजार अधिग्रहण के माध्यम से बैंक ऑफ इंडिया के 3.9% शेयर खरीदे हैं अभी हाल ही में। बताइए, SBI insurance, LIC, Bharti AXA life insurance या इंडिया पोस्ट पेमेंट? तो ध्यान रखिएगा यह है भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस। पक्का लॉक कर दूं? देख लो, देख लो, फिर मत बोलना। नहीं सही है, बिल्कुल सही है। एसएससी लर्नर आंसर सही है, निकेश छेत्री आंसर सही है। इसको बोलते हैं पढ़ाई। जो लोग भी एलआईसी बोल रहे हैं केवल उन्हीं का आंसर सही है, मेरे बोलने के बाद भी नहीं भटके। ध्यान रखिएगा, एलआईसी ने अभी हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया के 3.9% स्टेक्स खरीदे हुए हैं, ओके। और एलआईसी की स्थापना कब करी गई थी? 1956 में। एलआईसी का हेडक्वार्टर मुंबई। और एलआईसी के चेयरपर्सन कौन है? एम आर कुमार। क्या नाम है? एम आर कुमार। क्या आप बता सकते हो 2021 के बजट के आधार पर भारत सरकार के द्वारा जो एफडीआई है वो एलआईसी में कितने परसेंट तक बढ़ाकर कर दिया गया है? तो ध्यान रखिएगा, जो एफडीआई की लिमिट थी एलआईसी में 49% थी, तक थी, 25% इसको और बढ़ा दिया गया, तो अब ये बढ़ के कितनी पहुंच गई है? 74% एफडीआई पहुंच चुकी है। कितनी? 74% एलआईसी में एफडीआई चल रही है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और बाकी अगर बात करें तो यहां पर जो बैंक वाले स्टूडेंट्स हैं उनको तो फिगर भी ध्यान रखने होते हैं, क्योंकि आईबीपीएस में ये आंकड़ा नहीं पूछता है, आईबीपीएस में ये आंकड़ा पूछता है, ओके। तो ध्यान रखिएगा, करीब करीब 15 करोड़ 90 लाख के शेयर्स खरीदे गए हैं एलआईसी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, who has conferred AICTE Visvesvaraya best teacher award to 17 faculty members of engineering and technology. कहने का मतलब यह है कि किसके द्वारा इस साल पूरे भारत के 17 टीचर्स को एआईसीटीई से approved Visvesvaraya best teacher award से सम्मानित किया गया है। तो बताइए ये अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है इस साल? भारत के सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले 17 बेस्ट फैकल्टी मेंबर्स को विश्वेश्वरैया अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किसके द्वारा यह अवार्ड किसने दिया है?
Which one is the correct answer? Honey Srivastava answer सही है आपका, धीरज का भी आंसर सही है। जो लोग यहाँ पे धर्मेंद्र प्रधान बोल रहे हैं केवल उन्हीं का आंसर सही है। और धर्मेंद्र प्रधान इस टाइम पे एजुकेशन मिनिस्टर हैं। कौन है? Education minister. पहले इनके पास पेट्रोलियम मंत्रालय था। अगला क्वेश्चन है, एक किताब अभी हाल ही में लॉन्च हुई है जिसका नाम है know your rights and claim them a guide for youth. यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? इस किताब को किसके द्वारा लिखा गया है? जेके रावलिंग, एंजेलिना जॉली, रोजी कांगोट या फिर Margot Robbie. Which one is the correct answer? तो ये किताब अभी काफी न्यूज में थी, एंजेलिना जॉली के द्वारा ये किताब लिखी गई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। किसके द्वारा? एंजेलिना जॉली। और ये किताब बेसिकली इन्होंने किसके लिए लिखी हुई है? यंगस्टर्स के लिए लिखी हुई है। और उन्हें बताया है कि करियर ओरिएंटेड उनके राइट्स क्या क्या होते हैं, ठीक है, किस तरीके से वो जहां चाहते हैं उधर अपना करियर बनाएं, लोगों के आ, लोगों से इन्फ्लुएंस्ड केवल उसी क्षेत्र में हो जिस क्षेत्र में वो जाना चाहते हैं, लाइक वाना भी ना बने, ठीक है। वाना भी का मतलब आज आपको ये बनना है, कल आपको वो बनना है, ऐसे करते रहोगे तो पूरा जिंदगी निकल जाएगी और बन पाओगे कुछ नहीं। इस साल 2021 का डच ग्रैंड प्रिक्स किसके द्वारा जीता गया? बताइए, डच ग्रैंड प्रिक्स 2021 का किसने जीता है? तो first one is the correct answer, Max Verstappen ने इस साल का डच ग्रैंड प्रिक्स जीता है। सेकंड नंबर पे लुइस हैमिल्टन रहे और थर्ड नंबर पे वेल्ट्री बोटास रहे। मैक्स वेर्स्टपन कौन सी टीम से खेलते हैं? तो ध्यान रखिएगा ये रेड बुल से खेलते हैं। कौन से देश के खिलाड़ी हैं मैक्स वेर्स्टपन? कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो क्या आप? और एक चीज और बता दूं आपको, यहां यहीं पर एक और क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, अभी हाल ही में ये कौन से कार रेसर हैं जो कि पूरे 100 ग्रैंड प्रिक्स जीत चुके हैं फॉर्मूला वन के? Lewis Hamilton. लुइस हैमिल्टन अभी हाल ही में वो खिलाड़ी बने जो कि पूरे 100 फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स जीत चुके हैं। और लुइस हैमिल्टन को पिछले साल नाइटहुड की तरफ से भी, नाइटहुड से भी सम्मानित किया गया था, ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया की तरफ से। बताइए, मैंने आपसे पूछा कौन से देश के खिलाड़ी हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं पोलैंड और कुछ लोग बोल रहे हैं बेल्जियम। अच्छा, पोलैंड और बेल्जियम बोल रहे हैं, अच्छा एक बार चेक करिएगा। <coughs> मुस्लिमा खातून आंसर सही है, Netherlands is the right answer, ठीक है, Netherland. India has won how many medals in Tokyo Paralympics 2020? अभी अभी बता चुका हूं दो बार, अब तीसरी बार बताने जा रहा हूं, सभी लोग ध्यान रखें। टोक्यो पैरालंपिक्स में हम लोगों ने 19 मेडल जीते हैं, टोक्यो ओलंपिक्स में हम लोगों ने 7 मेडल जीते हैं, और एशियन फेडरेशन में इस बार एशियन चैंपियनशिप में कितने जीते हैं? टोटल 20 मेडल जीते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, which country's photographer won Visa d'Or for news photo journalism award at the Visa pour l'Image. आपसे कह रहा है अभी हाल ही में वीजा पोर एल इमेज फेस्टिवल जो होता है, इसमें Visa d'Or for news photo journalism award किस देश के जर्नलिस्ट को दिया गया है, या आप बोल सकते हो फोटोग्राफर को दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा इस बार यह अवार्ड जीता है किसने, म्यांमार के एक फोटोग्राफर ने। ओके, इनका नाम क्या है, तो ध्यान रखिए इनका नाम किसी को नहीं पता है, इन्होंने अपना नाम गुप्त रखने की रिक्वेस्ट करी हुई है। तो सिर्फ और सिर्फ लोगों को यही पता है कि म्यांमार के किसी व्यक्ति ने इस बार का फोटो जर्नलिज्म अवार्ड जीता है। ये बेस्ट फोटोग्राफर डिक्लेयर किए गए हैं वीजा पोर एल इमेज फेस्टिवल में। ये फेस्टिवल हर साल फ्रांस में मनाया जाता है और बेस्ट फोटोग्राफर्स को ये अवार्ड दिया जाता है। म्यांमार की कैपिटल है नेपिडे, मंगोलिया की कैपिटल है उलान बतर, नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो, स्विट्जरलैंड की कैपिटल बर्न। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने वनडे इंटरनेशनल और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए इंटर्म कोच के रूप में किसको अपॉइंट किया था? तो इन्होंने इस बार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज के लिए और ओडीआई के लिए, दोनों के लिए सकलेन मुश्ताक और अब्दुल रजाक, इन दोनों को अपना मेंटोर या फिर आप बोल सकते हो इंटर्म कोच अपॉइंट किया था। और अभी हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम के मेंटोर कौन अपॉइंट किए गए थे? तो आपको ध्यान रखना है महेंद्र सिंह धोनी अपॉइंट किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में former president of which organisation, जिनका नाम है जैकस रॉग, इनका अभी हाल ही में निधन हो गया। कहने का मतलब यह है कि जैकस रॉग जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, ये कौन सी संस्था के प्रेसिडेंट रह चुके हैं जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है? FIFA, Indian Olympics committee, World Health Organization या फिर इंटरपोल। तो ये इंडियन इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी के प्रेसिडेंट रह चुके हैं। ओके, और बाय द वे आपको बता दूं आईओसी के इस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है, इनका नाम ध्यान रखना और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनका नाम है थॉमस बैच। क्या नाम है? Thomas Bach. He is the president of International Olympics Committee right now. अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, लक्षद्वीप के कितने द्वीप समुद्री शैवाल हब में परिवर्तित किए जाएंगे? मतलब लक्षद्वीप के अंदर कितने ऐसे आइलैंड हैं जिनको समुद्री शैवाल हब बनाया जाएगा? बताइए, नौ, बारह, पांच या तीन। लक्षद्वीप के कितने आइलैंड्स हैं जिनको समुद्री शैवाल हब में कन्वर्ट किया जाएगा या सी वीड हब जिसको बोला जाता है। और समुद्री शैवाल जो होते हैं <clears throat> इनका आपको पता है ना मेन मोटो क्या है, इनको बढ़ाए जाने का मेन मोटो क्या है, इनकी खेती का मेन मोटो क्या है?
बिल्कुल सही, जो लोग नाइन आइलैंड्स बोल रहे हैं उन्हीं का आंसर सही है। ठीक है, लक्षद्वीप के नौ आइलैंड्स में समुद्री शैवाल की खेती जबरदस्त तरीके से करी जाएगी। अब ये जो समुद्री शैवाल होते हैं इनका यूज कहां किया जाता है? देखिए, मरीन फूड के लिए इसका यूज किया जाता है, मतलब आ, पानी में रहने वाले जो जीव होते हैं उनमें से कई सारे जीवों की प्रजातियां इनको खाती है, तो मरीन फूड एज अ यूज किया जाएगा। और दूसरी चीज मेडिसिन पर्पस से यूज किया जाएगा। ठीक है, दवाइयां बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो लक्षद्वीप के नाइन आइलैंड्स में इंटरनेशनल लेवल पर समुद्री शैवाल की खेती करी जाएगी। और लक्षद्वीप में इस टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? ये है प्रफुल्ल पटेल। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded with the seventh Yamin Hazarika women of the substance award. कहने का मतलब यह है कि सातवें Yamin Hazarika women of substance award से सम्मानित किया गया है किसको? ये जो आपको पिक्चर में दिख रही है इनका नाम क्या है, बताइए जल्दी से। 2021 के Yamin Hazarika women of the substance award से किसको सम्मानित किया गया है? Has anyone idea? Anuradha Pawadia, Namita Gokhale, Rupa Singh या फिर किरण मजूमदार? बोलो जल्दी से। नहीं भाई, ज्यादातर लोग किरण मजूमदार आंसर कर रहे हैं, आंसर नहीं सही है। जॉर्डन का आंसर सही है, प्रदीप का आंसर सही है। जो लोग नमिता गोखले बोल रहे हैं उन्हीं का आंसर सही है। जो आपको पिक्चर में दिख रही है इनका नाम है नमिता गोखले, और इस अवार्ड को Yamin Hazarika women of substance award को 2015 से शुरुआत करी गई थी इसकी। हर साल ये अवार्ड दिया जाता है राइटिंग फील्ड में। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded with Sarabhai teacher scientist national harmony sorry honorary award 2021 by the National Council of the Teacher Scientist. कहने का मतलब यह है कि 2021 के Sarabhai teacher scientist national honorary award से किसको सम्मानित किया गया है और यह अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है? National Council of Teacher Scientist award के द्वारा दिया गया है। आनंद कुमार जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अगला question, who has been appointed as the new commander in chief of Chinese army? Most important question है। चाइनीज आर्मी में अभी हाल ही में नए कमांडर इन चीफ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं इनका नाम क्या है, बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर जल्दी से। Which one is the correct answer? Question एक बार फिर से देख लो, आपसे पूछ रहा है चाइनीज आर्मी में नए कमांडर इन चीफ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है, इनका नाम क्या है?
ये है वोंग हाइजांग। नहीं, ज्यादातर लोग थर्ड आंसर कर रहे हैं, लेकिन नहीं आंसर सही है आपका। अब ध्यान रखिएगा, इनका नाम है वांग हाइजांग। क्या नाम है? वांग हाइजांग। और इनको कमांडर इन चीफ कौन सी यूनिट का बनाया गया है? इनको वेस्टर्न वेस्टर्न चाइनीज आर्मी का कमांडर इन चीफ बनाया गया है। अब वेस्टर्न चाइनीज आर्मी का कमांडर इन चीफ का मतलब समझ रहे हो, ये भारत, ये चाइना, ठीक है। तो इनके लिए वेस्ट क्या हुआ? इंडियन फ्रंट, ठीक है। तो भारत की तरफ जो से, जो सेना इनकी है, जो चाइनीज आर्मी यूनिट है, उसको संभालेंगे ये वांग हाइजांग, ठीक है। इस वजह से इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, स्पेशली जो CDS वाले कैंडिडेट हो गए, एफकैट वाले हो गए, या आप सेना का कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, which country has become the first nation globally to vaccinate toddler with corona virus vaccine. Question का मतलब समझ लो क्या है। आपसे कह रहा है कौन सा देश विश्व स्तर का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने बच्चे को कोरोना वायरस वैक्सीन का टीका लगा दिया। मतलब इनका इतनी जल्दी हुई रही रहे कि ये बच्चा ना ना छोड़ें, बच्चाओं का उड़ा के लगा दिन, ओके कह रहा हूं तो का भी दे देता है। तो भैया कौन सा देश है जो कि दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने बच्चे को भी कोरोना वायरस का टीका लगा दिया है? इन्होंने मात्र दो साल के बच्चे को कोरोना वायरस का टीका लगाया है। देश कौन सा है बताइए? जी हाँ, Cuba is the right answer, Cuba is the right answer. Cuba की कैपिटल क्या है? हवाना। जर्मनी की कैपिटल बर्लिन, वियतनाम की कैपिटल हनोई, आयरलैंड की capital Dublin is the right answer, ठीक है। तो Cuba is the right answer. दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने पैदा हुए बच्चे को दो साल की उम्र के अंदर ही कोविड वैक्सीन लगा दिया है। और आप सभी के लिए एक अनाउंसमेंट है, full complete static GK batch जो लोग सीख कर रहे थे, आप सभी की क्वेरी आ रही थी कि फुल कंप्लीट स्टैटिक जीके का बैच कब से आ रहा है, ये सत्रह नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। डिस्काउंट कोड वरुण ट्रिपल सेवन है, इसकी मदद से आप इसको ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी प्लस में। इसमें जो आपको पीडीएफ मिलेगी वो पूरी पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग मिलेगी, बिल्कुल अलग अलग। <coughs> इसमें कौन कौन से टॉपिक आपको मिलेंगे, तो आंसर है हर टॉपिक आपको मिलेगा, ऑलमोस्ट निन्यानवे परसेंट टॉपिक कंप्लीट होंगे। अब जीएस में सौ परसेंट तो कभी नहीं होता ना। और ये जो कोर्स होगा ये यूपीएससी तक के लिए है आपका, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो अगर आप स्टैटिक जीके में लैक करते हो, आपके पास कंटेंट वगैरह नहीं है, आप इधर उधर फिरते रहते हो और कोई आपको मूर्ख बना के चला जाता है इधर उधर कि स्टैटिक जीके ये है वो है, और आपके पास अगर है नहीं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, आपके लिए बेस्ट है। इसमें बीस क्लासेज होंगी, हर क्लास नब्बे मिनट की होगी। आज की बात यहीं तक, कल शाम को आठ बजे नहीं सात बजे मिलूंगा, ठीक है, ध्यान रखना। कल की क्लास केवल सात बजे है, सात से आठ। और करंट अफेयर जो होंगे कल थोड़ा और पीछे के करंट अफेयर हम लोग डिस्कस करेंगे, जून और जुलाई के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की बात यहीं तक, bye bye, take care, have a nice day. सुल्तान तो हर कोई बनना चाहता है, लेकिन सुल्तान बनने के लिए गर्दन और इरादे दोनों मजबूत होने चाहिए।
सुल्तान की भूख पड़ रही है, खाना पेश किया जाए।